टो फ्रेंट मार्केट से महंगी मिलावटी मिठाई क्यों लाना जब हम घर पे फटा फट से इतनी अच्छी टेश्टी और महहंगी मिठाई तुरं बना सकते हैं तो फिर मार्केट की महंगी मिलावटी खाने का क्या मतलब तो इसलिए आज मैं लेके हैं बहुत ही जटपट ब करने वाली और अच्छी टेस्ट में बिल्कुल बहतर है तो ऐसी मिठाई में लेकि आए हूं और यह फटा-फट से बन जाती हो हमें पता रहता है कि हम क्या डाल रहे हैं तो हम अच्छी से खा सकते हैं कि बाहर मिलावटी आती है तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं तो यहां मार्केट में आसानी से मिल जाता है और अगर आप यह नहीं लाना चाहते तो जो कच्छा नारे लाता है आप उसे भी ले सकते हैं ब्राउन वाला पार्ट निकाल के वाइट वाइट वाला पार्ट मिक्सी में पीस लीजिए वो पाउडर बन जाएगा या फिर आप सूका ज जा लिया है रिखंत को कोकोनेट पाउडर तो इस हिम आया गी अगर कुछ नहीं डाल रही है ऐसे Kit वि criast करेंघ। यहां मैं ड्राइ ही रोस्ट कर रही हूं तो इसे थोड़ा सा भूनना है कलर नहीं चेंज करना है डेट से दो मिनट भूनना है ताकि इसका जो कच्छा पंड रहता है वह खाली वह निकल जाए और अच्छी से खुश्बू आने लगे तो यह देखिए सिकने के बाद कुछ इ कि इतना वह हमें भूनना है को तो अब हम इसमें डालेंगे दूध तो यहां मैंने दो कटोरी कोपलर लिया था तो मैं दो कटोरी ही दूद डाला है कि दूद डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे गैस की फ्लेम हमें मीडियम ही रखनी है मीडियम आज पर ही हमें यह मिठाई बनानी है बहुत ही ज्यादा टेस्टी भी लगती है और तुरंत बन जाती है तो इस रक्षय बंदन आप भी पसंद आएगी तो यहां दूद को इस तरह से चलाते हुए अब दूद को पूरा सुकाना है यानि की दूद को अच्छे से पकने देना है साथी में डाल रही हूँ यहां थुड़ा सा इलाइची पाउडर वन फोर्थ चम्मच और अगर आपको इलाइची का टेस्ट पसंद नहीं है तो आप इस किप भी कर सकते हैं अगर ना भी डालो तो इसमें कोकोनट का खुद का फ्लेवर होता है तो वह भी ना डालेंगी तो भी चलेगा तो यहां देखिए अब दूद अच्छी तरह से सूक चुका है इसमें यह देखिए दूद बिल्कुल भी इसमें नहीं दिख रहा है तो मतलब दूद अच्छे से इसमें पक चुका है अब डालेंगे चीनी तो चीनी मैंने यहां उसी कटोरी से लिया है एक कटोरी चीनी तो एक कटोरी चीनी यहां मैं डाल रही हूँ चीनी डाल के भी अच्छे से mix करेंगे और अच्छे से mix करेंगे तो आप देखेंगे कि चीनी जैसे जैसे पिगलेगी तो यह थोड़ा सा वापस से गिला होता जाएगा तो यहां मैं बाद में थोड़ा सा मिल्क पाउडर भी डालूंगी अगर आप मिल्क पाउडर ना डालना चाहरे हैं तो आप क्या करें कि दूद्ध डबल कर दीजिए कि मैंने दो कटोरी में दो कटोरी दूद लिया तो आप चार कटोरी दूद लीजिए और side में पहले से दूसरे बरतन में उसे उबाल के आदा कर ले फिर वो दूड डाले तो वो मावा वाला texture देगा एकदम milk powder डालने की जर्रत नहीं पड़ेगी तो यहां देखिए चीनी पिगल गई और चीनी पिगल के यह भी चीनी का पानी भी अच्छे से सूख चुका है वापस से गाड़ा करना है चीनी डालेंगे तो यह वापस से पतला होता जाएगा और फिर उसके बाद चीनी अच्छे से पकेगी ना तो यह फिर से गाड़ा हो जाएगा तो यह गाड़ा होने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आदा कटोरी मिल्क पाउडर क्योंकि मैंने इस आदा वाला दूड डाल चाहिए और बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो मिल्क पाउडर डालने के बाद हमें ज्यादा नहीं पकाना है इसे तो यहां मैं डाल रही हूँ एक चमच गी तो मैंने पूरी रेसीपी में घी का यूज नहीं किया है लास्ट में मैंने एक चमच गी डाला है वह भ अगर आप गी नहीं खाते हैं तो आप यह रिसीपी बना सकते हैं है हूए मैं आप चाहिए तो यहां दो से तीन चमच भी डाल सकते हो यह यह देखिये यह हमारा मिक्सर बिल्कुल तयार हो गया है यह देखे इसके अल्ड़ की ननिया है तयार है तो यहां देखिए यह मैंने मोल्ड लिया है उसमें थोड़ा सा गी लगा देंगे चिकना कर देंगे ताकि जो हमारी वर्फी है असानी से निकल जाए तो यहां की मिक्सर को इसमें डाल देते हैं और अच्छे से चारो तरब सेट कर देंगे तो यह देखिए इस तरह से मैंने सेट कर दिया है थोड़ा सा टैप टैप कर लेंगे ताकि जो हवा है वो निकल जाए यहां मैं थोड़ा सा डेकोरेट कर रही हूँ इसको थोड़े से केसर के दागे के साथ आप कोई भी अपने मन पसंद से डेकोरेशन कर सकते हैं काजू बदाम पिस्ता कुछ भी डालके यहां डेकोरेट कर सकते हैं तो थोड़ा थोड़ा इसको हाथ से दबा देंगे ताकि जिपक जाए और अब इसे हम रेस्ट के लिए छोड़ देंगे तो रेस्ट के लिए हम फ्रीज में रखेंगे अगर आप बाहर रखना चाते हैं तो हम बर्फी को कट कर लेते हैं तो पहले तो चारो तरब से हम कॉर्णर को छुड़ा लेंगे उसके बाद हम कट करेंगे तो आप बर्फी कोई भी सेप में आप अपने मन पसंद से कट कर सकते हैं यहां मैं स्कॉाइर में ही कट कर रही हूँ क्योंकि बर्फी जो होती है वो इस्कॉाइर में ही अच्छी लगती है तो यहां देखिए इस तरह से आप रेक्टेंगल की सेप में इस तरह से लंबी-लंबी भी आप कट करके रख सकते हैं तो यह देखिए इसका टेक्स्चर देखिए बहुत ही जादा मावा वाला टेक्स्चर है तेस्ट भी वही आता है बहुत ही मज़ेदार मिठाए बनके तयार होती है नारियल से और जटपट बन जाती है कोई जणजट नहीं है तो यह देखिए इस तरह से मैं चोकोन में यनकी स्कॉयर में अधार हो गई है तो इस रक्षा बंदन आप भी जरूर ट्राय कीजिए यह वाली कोकोनट की बर्फी बहुत ज्यादा पसंद आए गया आपको और अगर पसंद आए तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक सेर कमेंट कीजिए अपने फेमिली और फ्रेंड्स के साथ स सकते हैं कि यह वाली मिठाई का वीडियो बनाओ तो मैं वो बनाओंगी तो चलिए मिलते हैं नहीं रेसिपिक के साथ तब तक के लिए बाय बाय टेक केर हैपी रक्षा बंदन